हेलो फ्रेंड्स, Gajab Maths पर आपका स्वागत है। This is Sagar Kumar. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल मस्त। तो फ्रेंड्स आज क्लास मेंसुरेशन का फाइव क्लास है। इससे पहले जो क्लास है उसमें त्रिभुज और चतुर्भुज पढ़ा रखा है, तो अगर वीडियो देखना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में है, वो वीडियो देख सकते हैं। आज क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वृत्त। वृत्त के बारे में बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स आइए समझते हैं वृत्त क्या होता है। वृत्त के बारे में कुछ बातें जानते हैं। देखिए जो वृत्त होता है छोटे छोटे बिंदुओं से मिलकर बना होता है। जैसे समझिएगा बोर्ड पर ध्यान से देखने का, जो वृत्त होता है इस तरह छोटे छोटे बिंदु को चिपकाते जाएंगे एक राउंड में, गोला में, तो वृत्त का निर्माण होगा। इस तरह छोटे छोटे बिंदु को चिपकाते जाएंगे तो क्लियर होगा। जब छोटा छोटा बिंदु चिपकेगा तो एक लकीर बन जाएगा, यानी राउंड हो जाएगा, घेरा बन जाएगा। तो इस तरह वृत्त का निर्माण होता है। क्लियर होगा। मतलब वृत्त जो है छोटे छोटे बिंदुओं से मिलकर बना होता है और बीच का ये सेंटर है यानी केंद्र है। जो बिंदु बीच में रहेगा उसको बोलते हैं सेंटर यानी केंद्र। क्लियर है। अगर कोई पूछे कि आपका इसका करेक्ट डिफिनीशन बताइए तो आप क्या कहेंगे? यही कह सकते हैं वृत्त वो आकृति है जिसके सभी बिंदु, जिसके सभी बिंदु केंद्र से समान दूरी पर होती है। जैसे यहाँ से यहाँ का दूरी समान होगा, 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 मतलब केंद्र से चारों तरफ का दूरी समान ही होगा, तभी तो वृत्त का निर्माण होगा। क्लियर है। तो वृत्त समझा कैसे वृत्त बना है। आगे बढ़ते हैं, आगे समझिएगा फ्रेंड्स। देखिए ये बना है फिर से एक वृत्त, क्लियर है, और ये वृत्त का सेंटर है। देखिए जो ये घेरा दिखाई दे रहा है, ये जो घेरा बना है इसको हम बोलते हैं परिधि। क्या बोलेगा भाई? परिधि। इंग्लिश में बोलते हैं सरकमफ्रेंस। इसका नाम क्या है भाई? परिधि है। जो ये घेरा बना इसको बोलते हैं परिधि। नेक्स्ट आगे समझिएगा। देखिए फिर से एक वृत्त और वृत्त का ये सेंटर, जो ये सेंटर है, सेंटर और वृत्त के परिधि के एक बिंदु, एक बिंदु के बीच की दूरी, ये बीच की दूरी को बोलते हैं रेडियस यानी त्रिज्या, जिसे स्मॉल are से सूचित करते हैं। क्लियर है। इसको क्या बोलेंगे भाई? रेडियस यानी त्रिज्या। क्लियर हुई? इतनी बात ही समझ में आई। अगर इसी बिंदु से इधर एक और त्रिज्या बना देंगे, इधर एक और त्रिज्या बना देंगे, तो पूरा लकीर, ये जो पूरा लकीर है इसको बोलते हैं व्यास। इसको क्या बोलेंगे? व्यास डायमीटर, जिसे डी से सूचित करते हैं। क्लियर हैगा? यहाँ से यहाँ की दूरी को क्या बोलेंगे भाई? व्यास बोलेंगे। जैसे इसका करेक्ट डिफिनीशन की बात करूँ तो यही बोलेंगे वृत्त के, वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली जीवा, गुजरने वाली जीवा कहलाएगा व्यास। क्लियर है। जैसे ये वृत्त बन गया, क्लियर है, और वृत्त का ये केंद्र है, तो केंद्र से, वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली ये जीवा है, जो जीवा, इसी को बोलते हैं व्यास यानी डायमीटर, डी से सूचित करते हैं। क्लियर है। तो व्यास समझ में, इसको व्यास, इसको त्रिज्या और इसको परिधि बोलते हैं, और ये वृत्त। समझे कि नहीं समझे? अब जानने वाली बात होती है कि जीवा क्या होता है, जीवा के बारे में जानते हैं। देखिए फ्रेंड्स जीवा क्या होगा। देखिए हमने एक फिर से एक वृत्त बना दिया और वृत्त के, वृत्त के परिधि के दो पॉइंट को, इस दो पॉइंट को कहीं भी मिला देंगे तो ये जीवा बन जाएगा, इसको जीवा बोलते हैं। वृत्त के दो बिंदु को कहीं मिला दीजिए ये जीवा हो जाएगा। वृत्त के दो बिंदु को कहीं मिला देंगे जीवा हो जाएगा। यहाँ एक बिंदु है, यहाँ एक बिंदु, दोनों बिंदु को चिपका दिया जीवा बन जाएगा। क्लियर है।
और ये सेंटर होता है, सेंटर। तो देखिए समझिएगा फ्रेंड ध्यान से, जो वृत्त का केंद्र है, केंद्र, केंद्र से गुजरने वाली जीवा सबसे बड़ी जीवा कहलाती है। वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली जीवा सबसे बड़ी जीवा कहलाएगी, जिसका नाम पड़ गया व्यास यानी डायमीटर। क्लियर होगा? वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली जीवा सबसे बड़ी जीवा कहलाती है। क्लियर होगा? तो वृत्त के कहीं भी दो पॉइंट को मिला दीजिएगा जीवा का निर्माण हो जाएगा, कहीं भी दो पॉइंट को मिला दीजिए जीवा का निर्माण होगा। तो वृत्त में इनफाइनाइट जीवा हो सकता है, गिन नहीं सकते आप, गिनते गिनते थक जाएंगे लेकिन जीवा खत्म नहीं होगा। क्लियर है? तो वृत्त के जीवा के बारे में जान गए, आगे बढ़ूं मैं। अब बात करते कुछ इंपॉर्टेंट बातें को, मतलब फार्मूला, यानी वृत्त का एरिया क्या होगा, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा, समझिएगा फ्रेंड्स। क्या याद रखेंगे, पाई आर स्क्वायर. क्या होगा भाई? पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर. जो पाई है, जो पाई एक कांस्टेंट वैल्यू है, स्थिरांक है, मतलब पाई का मान नहीं बदल सकता, पाई का वैल्यू एक ही होगा। क्या होगा भाई? बाईस बटे सात, बाईस बटे सात पाई का वैल्यू होता है लगभग में। अब करेक्ट की बात करूं तो तीन पॉइंट एक चार होगा। करेक्ट क्या होगा? तीन पॉइंट एक चार। पाई का वैल्यू कितना होगा? बाईस बटे सात। आर क्या है? आर एक रेडियस है, त्रिज्या है। क्लियर होगा? तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर. अब बात करते हैं वृत्त का परिधि यानी परिमाप, जिसको पी से सूचित करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वृत्त के परिधि जो है, मतलब वृत्त में स्पेशलिस्ट परिमाप को परिधि बोला जाता है, रियल में परिधि बोलते हैं। क्लियर है? क्योंकि इसमें लंबाई चौड़ाई नहीं होता है तो इसलिए इसको परिधि बोलेंगे, ना कि परिमाप। परिमाप भी बोल सकते हैं लेकिन उतना सही नहीं है, परिधि बोलना सही होगा। क्लियर है? परिधि क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका लंबाई चौड़ाई नहीं होता है, वृत्त का लंबाई चौड़ाई नहीं होगा तो इसको परिधि बोलते हैं। क्लियर है? तो वृत्त का परिधि होता है टू पाई आर. क्या बोलेंगे friends? Two pi r. Pi क्या है? बाईस बटे सात आर रेडियस है। क्लियर है? तो वृत्त का परिधि क्या होगा? Two pi are. और फ्रेंड्स बात करते हैं डायमीटर यानी व्यास। अगर कोई पूछ दे कि यहाँ से यहाँ की दूरी निकाल के बताइए, यानी व्यास की दूरी निकाल के बताइए, तो व्यास का दूरी कैसे निकालेंगे समझिएगा, यानी डायमीटर की बात करूँ तो फ्रेंड्स ध्यान से समझने का, जब वृत्त का व्यास निकालने के बोले तो यहाँ से यहाँ एक त्रिज्या, यहाँ से यहाँ एक त्रिज्या, जैसे यहाँ समझिए, यहाँ से यहाँ एक त्रिज्या और यहाँ से यहाँ एक त्रिज्या, टोटल कितना त्रिज्या? दो त्रिज्या। जब दो त्रिज्या मिलता है तो व्यास का निर्माण होता है, तो क्या लिखेंगे? टू आर. वृत्त का डायमीटर क्या होगा? टू आर. क्लियर होगा? अब बात करते हैं रेडियस यानी त्रिज्या की। त्रिज्या कैसे निकालेंगे? देखो फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ की त्रिज्या है, क्लियर है, यहाँ से यहाँ त्रिज्या है और पूरा क्या है भाई? व्यास है। तो जब व्यास को यहाँ से यहाँ जब व्यास है तो व्यास को आधा कर देंगे, यानी आधा कर देंगे तो ये त्रिज्या बनेगा, तो आधा कर देंगे व्यास को तो त्रिज्या बनेगा, यानी क्या लिख सकते हैं? D by two, D by two. जब डी बाई टू होगा तो त्रिज्या निकल जाएगा, मतलब व्यास को आधा कर देंगे तो हमारा त्रिज्या आ जाएगा, जब त्रिज्या को डबल कर देंगे तो हमारा व्यास आ जाएगा। क्लियर है? तो सारा कंसेप्ट क्लियर हुआ, सारा कंसेप्ट क्लियर हुआ। आगे मैं बढ़ूं तो गाइज आप समझते हैं अर्धवृत्त। अर्धवृत्त किसे कहेंगे और क्या होता है फ्रेंड्स, ध्यान से समझिए। देखिए ये है व्यास, ये वृत्त का व्यास है। वृत्त के व्यास और वृत्त के अर्ध परिधि, ये आधा परिधि है, वृत्त का व्यास और वृत्त के अर्ध परिधि को चिपका देंगे, एक में चिपका देंगे तो बनेगा अर्धवृत्त। क्लियर है? ये क्या बन गया भाई? अर्धवृत्त हो गया। समझे कि नहीं समझे? ये सेंटर है ओ, तो ये अर्धवृत्त हो गया। इसके बाद करिए क्षेत्रफल की, तो क्षेत्रफल समझिएगा फ्रेंड्स कैसे निकालेंगे। देखिए पूरे वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है भाइयों? पाई आर स्क्वायर होगा। तो आधा पूछा गया है नहीं अर्धवृत्त का, तो बस दो से इसमें भाग लगा देंगे, आ जाएगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। क्लियर होगा। अब इसके बाद करते हैं परिधि की, तो परिधि, परिधि समझिएगा फ्रेंड्स, वृत्त का परिधि होगा पाई आर, अब प्लस में टू are, pi are plus में टू आर करेंगे तो आपका वृत्त का परिधि आएगा। आर पता है क्या है, रेडियस है, पाई का वैल्यू आपको पता होगी, टू से गुना करना है। क्लियर है? और दोनों को चिपका देंगे, समझे कि नहीं समझे? तो अर्धवृत्त क्लियर हुआ। अब कुछ आगे पॉइंट समझिए। ये फिर से हमने अर्धवृत्त बना दिया और एक अर्धवृत्त में, एक अर्धवृत्त में त्रिभुज बन जाए, इस तरह त्रिभुज बन जाए। ये क्या है भाई? एक त्रिभुज बना, एक त्रिभुज बना मतलब नाम रखते हैं A B C, A B C एक त्रिभुज बन गया। तो A B C, A B C का क्षेत्रफल पूछ दे, ए बी सी का क्षेत्रफल पूछे, मतलब अर्धवृत्त में एक त्रिभुज बना और उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हो तो फ्रेंड्स ध्यान से समझिए क्या कैसे निकालेंगे। देखिए वृत्त का सेंटर है, ये वृत्त का सेंटर है, तो यहाँ से यहाँ क्या होगा, त्रिज्या होगा, होगा कि नहीं होगा? क्लियर। तो इसका क्षेत्रफल की बात करते हैं तो ध्यान से समझने का, करना कुछ नहीं है, चुपचाप आर का स्क्वायर कर देंगे, यानी त्रिज्या का स्क्वायर करेंगे, आपका क्षेत्रफल होगा सामने। क्लियर है? अर्धवृत्त में एक त्रिभुज बना हो तो उसका क्षेत्रफल निकालना हो तो आर का स्क्वायर करेंगे, क्षेत्रफल निकल जाएगा। क्लियर है? पॉइंट समझ गए? इसमें परिमाप नहीं होता है, समझे कि नहीं समझे? यहाँ फ्रेंड समझिएगा ध्यान से, ये बात है बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के बेसिस पर। देखिए वृत्त, और वृत्त को हमने क्या किया, चार हिस्से में टुकड़ा कर दिया। क्लियर है? चार हिस्से में बांट दिया। देखिए जब यह यहाँ से यहाँ इस तरह होगा तो 90 डिग्री का एंगल बनेगा, यहाँ पर 90 डिग्री का, फिर इधर भी 90 डिग्री, इधर भी 90 डिग्री, इधर भी 90 डिग्री। क्लियर है? 90 डिग्री एंगल हो गया, यानी पूरा कितना हो जाएगा 360। तो फ्रेंड समझिए मैं क्या बोलना चाहता हूँ, इसको चार हिस्से में बांट दिया, चार हिस्से में से एक हिस्सा इस तरह काट को निकाल दिया, माने इस हिस्से को काट के हमने निकाल दिया। क्लियर है? मतलब इस प्रकार ये हमने काट कर निकाल दिया। मान लीजिए ये केक है, ये केक है, इस केक को हमने चार हिस्सा में काटा और एक हिस्से को काट कर निकाल दिया खिलाने के लिए। क्लियर है? ये केक निकल गया बाहर, छुरी से काटा हमने, समझे कि नहीं समझे? तो इस एक हिस्से का, एक हिस्से का क्षेत्रफल पूछा जाए, यानी एक हिस्से का एक चौथाई का क्षेत्रफल पूछा जाए तो कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स समझिए। एंटीबायोटिक क्या हुआ, देखिए इसमें कितने पार्ट है, एक दो तीन चार, चार पार्ट है, चार पार्ट है, और एक हिस्सा का निकालना है तो ऊपर एक, यानी एक बट्टे चार। और वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. वृत्त ना है, ये वृत्त है तो पाई आर स्क्वायर. तो हमारा क्या होगा, एक चौथाई का क्षेत्रफल, एक चौथाई का क्षेत्रफल एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर, एक बट्टे चार पाई आर स्क्वायर. पता रहे, याद रहेगी ये बातें, क्लियर होगा कंसेप्ट क्लियर। आगे बढ़ूं मैं। और फ्रेंड समझिएगा इसका परिमाप, अगर इस एक चौथाई का परिमाप पूछा जाए यानी परिधि पूछा जाए तो क्या होगा फ्रेंड समझिए, वृत्त का, अर्धवृत्त का परिमाप क्या होता है, पाई आर.
पाई आर, अब प्लस में टू आर होता है, पाई आर, पाई आर प्लस में टू आर, तो एक चौथाई का पूछना है, एक चौथाई का निकालना है तो बस इसमें टू से डिवाइड कर देंगे, आपका एक चौथाई का परिमाप आ जाएगा, यानी परिधि आ जाएगा। क्लियर है? तो एक कंसेप्ट क्लियर हुआ, समझे कि नहीं समझे? ये अर्धवृत्त हुआ। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो my dear आगे समझते हैं त्रिज्या खंड किसे कहेंगे। तो फ्रेंड ध्यान से समझने का, देखिए हमने एक वृत्त बना दिया, ये ये हो गया वृत्त, क्लियर है। और ये वृत्त का केंद्र है यानी सेंटर है, सेंटर से हमने एक त्रिज्या इधर एक त्रिज्या इधर खींच दिया, वो सेंटर है। क्लियर होगा। देखिए दो त्रिज्या फैल चुका है तो दो त्रिज्या फैलेगा तो यहाँ एक कोण बन गया, नाम रख लिया हमने थीटा एंगल बना है। क्लियर है, ये थीटा एंगल बना, समझे कि नहीं समझे? अब फ्रेंड समझिए ध्यान से, देखिए हम नाम रखते हैं यहाँ पर ए और बी। जो ये डिजाइन दिखाई दे रहा है आपको ए बी, ये जो डिजाइन है, ये जो डिजाइन आपको हाफ चाँद बोल सकते हैं या नाव बोले, ये जो डिजाइन है इसको बोलते हैं चाप, इसे स्मॉल एल से सूचित करते हैं, इसको बोलेंगे चाप। ए बी क्या है, ए बी क्या है, चाप है। तो फ्रेंड ध्यान से समझिएगा, दो त्रिज्या, दो त्रिज्या, दो त्रिज्या और चाप की मदद से, दो त्रिज्या और चाप की मदद से जो क्षेत्र बनेगा, जो क्षेत्र बनेगा उसे ही कहते हैं त्रिज्या खंड। क्लियर है? ये क्या है भाई, त्रिज्या खंड। ये क्या है भाई, त्रिज्या खंड है। क्लियर है? तो त्रिज्या खंड और चाप को पहचानने में आपको परेशानी दुख दर्द नहीं होगी। क्लियर है? त्रिज्या खंड पहचान लेंगे, चाप भी पहचान लेंगे। जिसे मैं लिख दे रहा हूँ O A B, O A B क्या है, त्रिज्या खंड है। क्लियर है? जिसको इंग्लिश में बोलते हैं सेक्टर। ओ बी क्या है, त्रिज्या खंड है। और ए बी क्या है, ए बी एक चाप है। क्लियर है? ए बी क्या है, चाप है। ए बी चाप, ए ओ बी त्रिज्या खंड, पूरा को बोलेंगे त्रिज्या खंड, और ये एक नाव बना है इसको बोलेंगे चाप। तो पहचान लेंगे। अब समझिएगा, अब बात करते हैं चाप का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। चाप का क्षेत्रफल यानी एरिया की बात करते हैं। तो फ्रेंड समझिए, वृत्त का परिधि कितना होता है, two pi r, two pi r, बस इसमें गुना कर देना है थीटा बटे तीन सौ साठ से। क्लियर है? थीटा बटे तीन सौ साठ से, ये पूरा तीन सौ साठ होगा, पूरा तीन सौ साठ होगा, होगा कि नहीं होगा? और ये थीटा, तो थीटा में तीन सौ साठ से भाग दे देंगे तो आपका आ जाएगा क्या, चाप का क्षेत्रफल, टू पाई आर से गुना भी करना है। क्लियर है? तो चाप का क्षेत्रफल निकालने में आपको परेशानी नहीं होगी क्योंकि आपके पास एंटीबायोटिक है। अब बात करते हैं त्रिज्या खंड का, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल फ्रेंड्स कैसे निकालेंगे, फ्रेंड ध्यान से समझिए। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square, pi r square, इसमें भी बस थीटा बटे थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री से गुना करेंगे, थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री से गुना करेंगे, पाई आर स्क्वायर यानी वृत्त के क्षेत्रफल में थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री से गुना करेंगे तो आपका त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल आएगा। क्लियर है? ये दो पॉइंट बचा। अब फ्रेंड्स एक और बात समझिएगा, त्रिज्या खंड का एक और क्षेत्रफल होता है, त्रिज्या खंड का एक और क्षेत्रफल होता है, ये डैश का मतलब यही बात लिखी है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। क्लियर है? तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल एक और होता है।
फ्रेंड्स समझिए क्या होगा, एक बटा टू एल गुने आर यानी एल इंटू आर. इसका और इसका यूज कहाँ करेंगे समझिएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब क्वेश्चन में दे रखा है पाई पाई के तो वैल्यू बाईस बटे सात ही होता है, are they दे यानी रेडियस दे दे और एंगल दे रखा हो यानी थीटा का वैल्यू दिया रहा हो, यहाँ पे एंगल कोई भी हो सकता है, साठ नब्बे पैंतालीस कुछ भी हो सकता है। जब देगा तो इस फार्मूला का यूज करेंगे। जब क्वेश्चन में एल यानी चाप की लंबाई दे, चाप का क्षेत्रफल दे दे और रेडियस दे दे, तब इस एंटीबायोटिक का यूज करेंगे तो दोनों डाउट क्लियर होगा। समझे कि नहीं समझे? इसमें परेशानी तीनों में कुछ भी नहीं होगा, क्लियर होगा। त्रिज्या खंड समझ गए होंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं वृत्त खंड क्या होता है। तो फ्रेंड्स समझिएगा वृत्त खंड किसे बोलेंगे। ये हो गया वृत्त, क्लियर है, और ये है वृत्त का केंद्र। केंद्र से हमने फिर दो जीवा इस प्रकार फैला दिया, क्लियर है, ये जीवा हो गया। तब हमने नाम रख लिया ओ ए बी, यहाँ नाम रखते हैं एक सी, क्लियर है। अब फ्रेंड्स समझिए ये जो है A O B C, A O B C ये क्या है आपको पता होगी, त्रिज्या खंड है भाई, इसी को तो बोलेंगे त्रिज्या खंड। ये पूरे भाग को तो त्रिज्या खंड बोलते हैं, क्लियर है। तो हमने क्या किया, इस ए पॉइंट से और बी पॉइंट से एक जीवा खींच दिया, क्लियर है, एक जीवा खींच दिया, ये हमने जीवा डाल दिया। अब फ्रेंड समझिए जो ए से बी जीवा डाला और ये जो क्षेत्र बना एक नया, ये एक नया क्षेत्र बन गया, इसी क्षेत्र को बोलते हैं हम लघु वृत्त खंड। क्या कहेंगे इसको? बोलते हैं लघु वृत्त खंड, यानी A B A A C B, A C B क्या है? लघु वृत्त खंड, क्लियर है, इसी को बोलते हैं लघु वृत्त खंड। A C B, A C B एक लघु वृत्त खंड है। तो इसका क्षेत्रफल पूछा जाए यानी ए सी बी का लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल हमको निकालने के लिए बोला जाए क्वेश्चन में कि लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल निकालिए। तो फ्रेंड्स ध्यान से समझिए कैसे निकालेंगे। इस पॉइंट को देखिए, A O B C, A O B C, A O B C क्या है? त्रिज्या खंड है। तो हम त्रिज्या खंड में से ए ओ बी यानी इस त्रिभुज को घटा देंगे तो ये वाला क्षेत्रफल आ जाएगा। क्लियर है, समझे कि नहीं समझे? ध्यान से समझिए। देखिए ये त्रिज्या खंड है, पूरे त्रिज्या खंड में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाएंगे तो यही वाला भाग बचेगा, यानी इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। तो फार्मूला क्या बना? त्रिज्या खंड, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस, माइनस क्या करेंगे? त्रिभुज, त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल। क्लियर होगा? डाउट परेशानी इसमें थोड़ा सा भी नहीं होगी। त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल माइनस करेंगे तो हमारा लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल आ जाएगा। क्लियर है? तो लघु वृत्त खंड समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दीर्घ वृत्त खंड। दीर्घ वृत्त दीर्घ वृत्त खंड समझिएगा। देखिए हमने यहाँ पे एक पॉइंट बना लिया डी, ये तो त्रिज्या खंड है और ये लघु वृत्त खंड है, तो ये जो भाग बचा इसमें, इस पर हमने तो चर्चा नहीं किया, तो यही भाग क्या है भाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, ये कहलाता है दीर्घवृत्त खंड, यानी A D B, A D B दीर्घवृत्त खंड है। क्लियर है? ए डी बी क्या है? ए डी बी एक दीर्घवृत्त खंड है। तो पूछा जाए A D B, A D B का क्षेत्रफल निकालिए, यानी दीर्घवृत्त खंड का। क्लियर है? आप लिख लीजिएगा दीर्घवृत्त खंड, इसका क्षेत्रफल पूछा जाए तो फ्रेंड समझिए कैसे निकालेंगे। ये पूरा वृत्त है तो पूरे वृत्त यानी वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त के क्षेत्रफल में से हम माइनस करेंगे क्या भाई, लघु वृत्तखंड, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल दीर्घ वृत्तखंड में से माइनस कर लेंगे लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल। क्लियर है? दीर्घ वृत्तखंड में से हम माइनस क्या करेंगे भाई, दीर्घ वृत्तखंड में से लघु वृत्तखंड क्षेत्रफल माइनस करेंगे तो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। क्लियर है? वृत्त के क्षेत्रफल में से लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल माइनस करेंगे तो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल आएगा। तो ये दो पॉइंट इसमें है, बस लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड, यही समझना है। जो समझ गया बस उसका पार है, क्या एग्जाम क्लियर होगा। तो आपने सारा पॉइंट समझ लिया वृत्त का। कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं यहीं पर। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन आपके सामने मौजूद होगा, जरा इस क्वेश्चन को पढ़िए। दिया गया है एक अर्धवृत्ताकार मैदान की परिधि 36 मीटर है, तो इसकी रेडियस निकालिए, त्रिज्या निकालिए। तो फ्रेंड्स समझिए कैसे हल करेंगे। मैं पूछूं अर्धवृत्त का परिधि क्या होगा, अभी हमने बताया क्या भाई, परिधि यानी परिमाप। पहले परिधि दिया कितना है 36, तो 36 दिया तो हमने लिख लिया। अर्धवृत्त का परिधि होता है पाई आर, अब प्लस में टू आर यही होगा, बराबर में इक्वल में 36 हो जाएगा। क्लियर है? पाई का वैल्यू कितना रख सकते हैं, बाईस बट्टे सात रखो, या पाई का वैल्यू पहले बाईस बट्टे सात न रखकर इसको और आसान बनाने के लिए हम इसमें से दोनों में से आर कॉमन ले सकते हैं। आर कॉमन हो जाएगा तो बचेगा पाई प्लस में टू। क्लियर है, छत्तीस। अब यहाँ से हम वैल्यू रखेंगे, पाई का वैल्यू बाईस बट्टे सात, अब प्लस में टू इक्वल में छत्तीस। यहाँ से हम बट्टे की जोड़ करेंगे तो सात दूना चौदह, चौदह और बाईस छत्तीस होगा, यानी आर गुने छत्तीस बट्टे सात इक्वल में छत्तीस। जब दो इक्वल में नंबर है तो कट सकता है, छत्तीस से छत्तीस कट गया, यानी आर बराबर कितना इधर भाग इधर में फेंकेंगे तो गुना में, यानी आर का वैल्यू सात सेंटीमीटर हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर है? टू सेकेंड में निकाल लेंगे आप, परेशानी दुख दर्द इसमें थोड़ा सा भी हल्का सा भी चुल्लो पर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, केंद्र से 12 सेंटीमीटर दूर वृत्त की किसी जीवा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का व्यास ज्ञात कीजिए, वृत्त का डायमीटर निकालना है। फ्रेंड्स ध्यान से समझिए कैसे हल करेंगे। देखिए हमने ये बना दिया वृत्त एक, क्लियर है, ये वृत्त हो गया और ये वृत्त का केंद्र है। केंद्र से 12 मीटर, ये 12 सेंटीमीटर दूर, 12 सेंटीमीटर दूर एक जीवा है, क्लियर है, ये जीवा है। इस जीवा की लंबाई कितना है भाई? 10 सेंटीमीटर। 12 सेंटीमीटर दूर एक 10 सेंटीमीटर का जीवा है, क्लियर है। तो ये हमने बना दिया जीवा। और फ्रेंड्स ध्यान से समझिए, अगर ये आपको देखेंगे तो ये बेस है, नीचे वाला क्या है? बेस है, और ये लंब हो जाएगा, क्लियर है। ये हमने मान लिया बेस है और ये लंब है। जब बेस पर, जब बेस पर लंब पड़ता है तो बेस टू पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो पूरा लंबाई अगर 10 है तो ये 5 हो जाएगा, ये भी 5 होगा, होगा कि नहीं होगा? टू पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, समझे कि नहीं समझे? और जहाँ लंब पड़ता है वहाँ 90 डिग्री का एंगल बनता है, ये बातें जानिए, क्लियर है। जहाँ लंब पड़ेगा वहाँ 90 डिग्री का एंगल बनेगा। हमने इसमें क्या किया, रचना कर दिया, इस तरह एक त्रिज्या बना दिया, नाम रखते हैं ओ ए बी, क्लियर, इसको नाम रख लिया सी। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप इसको गंदे नज़रों से देखेंगे, इसको, इस लकीर को इस तरह, तो एक ट्रेंगल बना। कौन सा ट्रेंगल? जब राइट एंगल ट्रेंगल बनेगा, जब 90 डिग्री बनेगा यहाँ एंगल, तो ये राइट एंगल ट्रेंगल हो गया। मतलब ओ सी बी, ओ सी बी एक राइट एंगल ट्रेंगल है, समकोण एंगल है, समकोण त्रिभुज है, क्लियर है। ये समकोण त्रिभुज है, तो समकोण त्रिभुज में एक प्रमेय होता है, कौन सा? पाइथागोरस प्रमेय, आपको पता होगी क्या क्या होता है पाइथागोरस प्रमेय? कर्ण स्क्वायर प्लस में कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यही होता है पाइथागोरस प्रमेय। तो हम यहाँ से ओसी का लंबाई, लंबाई निकाल सकते हैं, यानी कर्ण बराबर क्या होगा भाई?
ओ बी की लंबाई।
रूट अंडर लंब स्क्वायर यानी बारह के स्क्वायर प्लस में आधार स्क्वायर यानी पाँच का स्क्वायर, क्लियर होगा। रूट अंडर लगाएंगे फिर बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, पाँच के स्क्वायर पाँच के स्क्वायर पच्चीस, दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ उनहत्तर, और ये अंदर, अंदर से बाहर आएगा तो हो जाएगा तेरह,
यानी ओ बी का लंबाई कितना है? तेरह है।
क्लियर है। हमसे क्या पूछा जाएगा भाई? डायमीटर यानी व्यास। तो फ्रेंड समझिए, ये क्या है? त्रिज्या है, ये है त्रिज्या, तो इधर खींच देंगे तो क्या होगा? ये व्यास होगा, तो इसी का लंबाई पूछा गया है, क्लियर है। तो व्यास कैसे निकालते हैं? जब त्रिज्या का डबल कर देंगे, यहाँ से यहाँ लंबाई तेरह है तो यहाँ से यहाँ लंबाई क्या होगा? तेरह ही होगा, यानी टू गुने आर होता है, यानी टू गुने तेरह यानी छब्बीस हमारा करेक्ट आंसर है, क्लियर होगा। पूरा व्यास को क्या करते हैं, त्रिज्या का डबल कर देना है ना, अभी हमने फार्मूला बताया, तो बस डबल कर देंगे, आपका व्यास सामने हुआ। नेक्स्ट, तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन, किसी वृत्त के क्षेत्रफल 22 सेंटीमीटर स्क्वायर बढ़ जाता है जब इसकी त्रिज्या एक सेंटीमीटर बढ़ाई जाती है, तो वृत्त का वास्तविक त्रिज्या कितनी है पहले बताना है, मतलब बढ़ने से पहले इसका त्रिज्या कितनी थी यही निकालना है। तो फ्रेंड्स समझिए, वृत्त के क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर होगा, पाई आर स्क्वायर. तो फ्रेंड्स समझिएगा, इस क्षेत्रफल में, इस क्षेत्रफल में क्षेत्रफल के त्रिज्या में एक सेंटीमीटर की वृद्धि हो गई, मतलब कितना हो जाएगा पाई आर प्लस एक का होल स्क्वायर होगा, होगा नहीं होगा, क्योंकि एक तो वृद्धि हो गई है, क्लियर है। तो हमसे पूछा गया कि वास्तविक त्रिज्या निकालिए। तो फ्रेंड समझिए, ये बढ़ने वाला क्षेत्र है, बढ़ने वाला क्षेत्रफल है, तो बढ़ने वाले क्षेत्रफल में से हम रियल क्षेत्रफल माइनस कर लेंगे, यानी पाई आर स्क्वायर माइनस करेंगे तो हमारा त्रिज्या निकल के सामने होगा, होगा कि नहीं होगा, जबकि क्षेत्रफल दिया कितना है बाईस।
मैं आपसे एक सवाल पूछूं यानी बात पूछूं, आपके पास पाँच रुपया है और इस पर पाँच रुपया की वृद्धि हो गई, मतलब पाँच रुपया बढ़ गया, तो कितना हो जाएगा? आप दस रुपया होगा। मैं आपसे पूछूं तो पहले आपके पास पैसा कितना था रियल में, वास्तविक माने पहले कितना पैसा था, तो आप इसमें से कितना माइनस करेंगे? पाँच ही तो माइनस करेंगे, तभी तो आपका रियल पैसा आएगा पाँच रुपया, ये वाला। क्लियर है? उसी प्रकार है ये भी। तो फ्रेंड समझिए, आप इसको करना कुछ नहीं, हल करिए। इसको हम पाई लिख सकता हूँ, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा? आर स्क्वायर प्लस वन और प्लस में टू आर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर तोड़ दिया, इधर होगा पाई आर स्क्वायर बराबर में बाईस। देखिए यहाँ भी पाई है और इधर भी पाई है, तो हम दोनों में से पाई कमल ले सकता हूँ। क्लियर है? पाई कमल ले लिया तो इधर बचा R square plus one plus plus two R, अब माइनस में कितना हो जाएगा आर स्क्वायर, क्योंकि हमने पाई निकाल लिया है, बराबर में बाईस। अब फ्रेंड समझिए, यहाँ से आर स्क्वायर आर स्क्वायर कट जाएगा, प्लस माइनस बचेगा पाई टू आर प्लस में वन, इसको इधर उधर कर लिया हमने, बराबर बाईस। यहाँ समझिए पाई का वैल्यू रख सकता हूँ बाईस बट्टे सात, टू आर और प्लस में वन बराबर बाईस। अब फ्रेंड समझिएगा, देखिए इसको उधर फेंकेंगे यानी टू आर प्लस में वन, इसको उधर फेंकेंगे, ये भाग में इधर आएगा तो गुने में बाईस गुने सात, ये गुना में आए तो नीचे भाग में, यानी बाईस से बाईस कट गया, यानी टू आर प्लस में वन बराबर बाईस। क्लियर? ओ सॉरी सात, सॉरी सॉरी सात, टू आर यहाँ प्लस में इधर जाएगा तो माइनस में छः, यानी कटाऊंगा तो आर का वैल्यू तीन, हमारा करेक्ट आंसर त्रिज्या आ गया तीन। क्लियर है? ये बातें समझ में आई, डाउट परेशानी नहीं होगी। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। आपने आज की क्लास में क्या पढ़ा? वृत्त, वृत्त के सारे कंसेप्ट जाना और कुछ क्वेश्चन के दो तीन क्वेश्चन क्लियर होगा, समझे कि नहीं समझे? डाउट परेशानी होगी वृत्त में थोड़ा सा भी नहीं होगा, क्योंकि वृत्त का क्वेश्चन उड़ा देंगे धक्का धक, समझे कि नहीं समझे? अगला वीडियो आएगा बहुभुज पर, क्योंकि अब क्षेत्रमिति खत्म होने वाले, लास्ट बजा है बहुभुज। क्लियर है? तो नेक्स्ट वीडियो आएगी बहुभुज पर। अगर मजा आया थोड़ा सा भी तो वीडियो को लाइक, एक लाइक तो बनता है, नया ताज़ा फ्रेश इस चैनल पर सब्सक्राइब करने का। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, टेक केयर।